नमस्कार, स्वागत है आपका kkb news में। मैं हूं नितिन चौधरी। आज मैं मुजफ्फरनगर जनपद की बुढ़ाना विधानसभा सीट का चुनावी विश्लेषण आपसे करने जा रहा हूं। अगर मैं इस चुनाव की बात करूं तो भाजपा ने सिटिंग एमएलए उमेश मलिक को यहां पर मैदान में उतारा है। उनका जो मुकाबला है वो गठबंधन प्रत्याशी राजपाल बालियान से है। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने यहां पर मुस्लिम कार्ड खेलते हुए हाजी अनीस अलवी को मैदान में उतारा है। वहीं कांग्रेस की तरफ से यहाँ पर देवेंद्र कश्यप, जो कि कलेक्ट्रेट में अपने धरनों की वजह से चर्चा में रहे हैं, उन्हें मैदान में उतारा है। वहीं आम आदमी पार्टी ने यहाँ पर देवेंद्र मलिक पहलवान को मैदान में उतारा है। वहीं इस सीट पर एमआईएम ने भी अपना कैंडिडेट दिया है और वो जाट समाज से आते हैं, भीष्म सिंह बालियान। तो इस बार जो मुकाबला है बड़ा कांटे का है, क्योंकि ये जो पूरा इलाका है ये टिकैत बंधुओं के लिए भी फेमस है, क्योंकि जो सिसौली है, जो किसानों की राजधानी कही जाती है, बाबा महेंद्र सिंह टिकैत का वो गांव है, वो इसी विधानसभा के क्षेत्र में आता है। अगर मैं पिछले चुनाव के नतीजों की बात करूं तो उमेश मलिक तेरह हज़ार मतों से इस सीट पर विजय हुए थे और जाट मत उन्हें एकमुश्त मिला था। इस बार गठबंधन और आंदोलन की वजह से जो जाट वोट बैंक है उसमें कहीं ना कहीं एक दरार है और वो गठबंधन की तरफ भी जाता हुआ नजर आ रहा है। राजपाल बालियान गठबंधन प्रत्याशी हैं। पिछली बार बड़ी आसानी के साथ सपा के प्रमोद त्यागी को उमेश मलिक ने मात दी थी। उस समय सपा और आरएलडी अलग-अलग चुनाव लड़े थे। योगराज सिंह आरएलडी के सिंबल पर चुनाव लड़े थे, जिन्हें मात्र तेईस हज़ार वोट मिले थे। वहीं उमेश मलिक की जीत में कादिर राणा की जो पत्नी है सईदा बेगम, उन्होंने भी अहम रोल निभाया था। वो बहुजन समाज पार्टी की तरफ से प्रत्याशी थी दो हज़ार सत्रह में और सईदा बेगम को भी तीस हज़ार मत इस सीट पर मिले थे। इस बार समीकरण बदला हुआ है, हाजी अनीस बहुजन समाज पार्टी से हैं, तो देखना दिलचस्प होगा कि मुस्लिम मतों में कितना बिखराव होता है और उमेश मलिक जो गठवाला खाप से संबंध रखते हैं, उनकी खाप उनके पीछे कैसे लामबंद होती है। वहीं बालियान खाप का जो विरोध है, जो टिकैत परिवार है, उनका जो पूरा आंदोलन का जो असर है वो कितना प्रभाव डालता है इस चुनाव के रिजल्ट पर, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। अगर मैं मतदाताओं की बात करूं, इस सीट पर लगभग तीन लाख तीस हज़ार मतदाता हैं और इस बार जो पोलिंग हुआ है वो लगभग सड़सठ परसेंट हुआ है। दो लाख चौवन हज़ार के आसपास इस बार वोट पड़े हैं। तो ये देखना दिलचस्प होगा कि उमेश मलिक इस सीट पर क्या कमाल कर पाते हैं। अगर मैं अपने आकलन की बात करूं, इस सीट पर मुस्लिम मतदाताओं की संख्या भी सवा लाख के आसपास है, जाट मतदाता भी इस सीट पर सत्तर हज़ार के आसपास हैं। तो हमारा जो आकलन है इस सीट पर, अगर उमेश मलिक यहाँ से जीतने में कामयाब होते हैं तो उसके पीछे कहीं ना कहीं दलित वोट बैंक का एक अहम रोल होगा। दलित किस तरफ जाता है, वो बहुजन समाज पार्टी का रुख करता है या उमेश मलिक का। लेकिन अगर उमेश मलिक यहाँ से चुनाव जीतने में कामयाब होते हैं तो हमारी नज़र में ये एक चमत्कार से कम नहीं होगा। और उमेश मलिक का जो कद है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही नहीं, उत्तर प्रदेश की राजनीति में बहुत बड़ा हो जाएगा। ये तो भविष्य के गर्भ में है कि 10 मार्च को क्या नतीजे आते हैं, लेकिन अगर मैं आकलन की बात करूं तो इस सीट पर राजपाल बालियान गठबंधन प्रत्याशी को एज है और हमारी नज़र में ये सीट राजपाल बालियान को जीतना चाहिए। आज इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये आकलन पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कमेंट करें। नमस्कार।